आइए अब हम बात करते हैं कि बजट एलोकेशन कैसे करें। तो कितना बजट एलोकेशन आपको करना चाहिए डिस्प्ले के लिए या सर्च के लिए या एसईओ या सोशल मीडिया के लिए या फेसबुक के लिए। तो अलग-अलग जब हम सारे बजट पता कर लेते हैं तो आप सबको ऐड करके आपको पता चलेगा कि कितना बजट आपको रखना चाहिए पूरी डिजिटल मार्केटिंग के लिए। बजट एलोकेशन की जो बात कर रहे हैं, ये डिजिटल मार्केटिंग की अप्रोच है बॉटम्स अप से। सो ये बॉटम्स अप अप्रोच से हमें ग्राउंड रियलिटी का पता चलता है कि एक्चुअल में मार्केट में क्या हो रहा है। हम अगर कोई पैसे लगाते हैं तो उसका कितना रिटर्न आएगा, उससे कितने कन्वर्जन्स होंगे, कितनी सेल आएगी। आप ये एक्सेल शीट देख सकते हैं बजट प्लानिंग की। इससे पता चलता है कि हम लोग बजट को कैसे एलोकेट करें पेड सर्च एडवर्टाइजिंग के लिए। आपने देखा होगा कि पहला कॉलम है कीवर्ड्स का। सबसे पहले आप कीवर्ड को आइडेंटिफाई करिए। उसके लिए आप कीवर्ड प्लानर टूल में जाइए और एटलीस्ट 500 कीवर्ड्स जनरेट करिए। ये टूल आपको सर्च वॉल्यूम देगा मंथली बेसिस पर। उसके अलावा ये ये भी बताएगा कि सजेस्टेड बिड क्या है, तो कोई भी कीवर्ड है उसकी बिड क्या है, और ये सबकी रेंज देता है, हाई और लो रेंज, तो आप एवरेज ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप कीवर्ड लीजिए, कीवर्ड के साथ में आप उसका सर्च वॉल्यूम मंथली आपके मार्केट का वो डालिए और उसके बाजू वाले कॉलम में आप सजेस्टेड बिड डालिए। तब जब ये तीन कॉलम आपके रेडी हो गए, अभी आपको एस्टिमेट करना है कि आपका इम्प्रेशन शेयर कितना होगा। अभी इम्प्रेशन शेयर आपको अज्यूम करना होगा, वो डिपेंड करता है आपकी कितनी पॉकेट्स हैं, आपके पास कितना बजट है। ये पॉसिबल नहीं है कोई भी बिजनेस के लिए कि वो 100% इम्प्रेशंस दे, क्योंकि कंपटीशन होता है और लाइव ऑक्शन होती है और हो सकता है आप कई बार ऑक्शन को जीत ना पाएँ। सो टिपिकली इम्प्रेशन शेयर की रेंज होती है 20 टू 70 परसेंट। सो अगर आप मार्केट लीडर हैं तो आप 70 परसेंट इम्प्रेशन शेयर को टारगेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी छोटी कंपनी है, लिमिटेड बजट है, तो आप 20 टू 30 परसेंट इम्प्रेशन शेयर को टारगेट करिए। ये कॉन्सेप्ट शेयर ऑफ वॉइस से बहुत मिलता जुलता है। तो शेयर ऑफ वॉइस आपके बजट पे डिपेंड करेगा। एक बार आपने परसेंटेज आइडेंटिफाई कर ली प्रैक्टिकल इम्प्रेशन शेयर की, तो आप इसको मल्टीप्लाई करिए मंथली सर्च वॉल्यूम से, तो आपको प्रैक्टिकल इम्प्रेशंस का वॉल्यूम आ जाएगा।
एक बार ये आ गया, उसके बाद में आपको अज्यूम करना है कि आपकी क्लिक थ्रू रेट क्या है, क्योंकि आपको पता करना है कि जितने भी एड इम्प्रेशंस आए हैं उनमें क्लिक्स कितनी आएगी। तो इम्प्रेशंस को सीटीआर से मल्टीप्लाई करना होगा। एवरेज सीटीआर 2.5% होती है सर्च की। तो अगर आपकी अलग है, ज़्यादा है या कम है, तो आप अपना डेटा इसमें डालिए, और नहीं आपको पता है तो आप 2.5% से प्रैक्टिकल इम्प्रेशन शेयर को मल्टीप्लाई करिए। इससे आपको पता चलेगा कि आपकी नंबर ऑफ़ क्लिक्स क्या है। तो इस शीट में अगर आप देखें तो कॉलम डी को आप मल्टीप्लाई करिए कॉलम ई से, तो आपको कॉलम एफ मिलेगा। अब हमें टोटल कॉस्ट को डिराइव करना है नेक्स्ट कॉलम में, तो उसके लिए जो आपने नंबर ऑफ़ क्लिक्स पता की हैं उसको मल्टीप्लाई करिए सजेस्टेड बिड से, क्योंकि आप तो पे करेंगे Google को जब आपको क्लिक मिलेगा। तो नंबर ऑफ़ क्लिक्स को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे सजेस्टेड बिड से तो आपकी टोटल कॉस्ट आ जाएगी। उसके बाद क्लिक्स इनफ नहीं है और आपको चाहिए कन्वर्जन, तो क्लिक करके लोग वेबसाइट पे आए और उनमें से कितने लोग कन्वर्ट हुए, कितने लोगों ने आपके प्रोडक्ट्स खरीदे, तो कन्वर्जन रेट आपको अज्यूम करनी होगी। टिपिकली कन्वर्जन रेट होती है वन टू फाइव परसेंट। अगर आपके पास डेटा नहीं है तो आप एवरेज 2.5 परसेंट ले सकते हैं। तो इस कन्वर्जन रेट को जब आप क्लिक से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको कन्वर्जन मिलेगा। अभी आपके पास पूरा डेटा आ गया है, आपके पास टोटल कॉस्ट आ गई है और टोटल नंबर ऑफ कन्वर्जन्स आ गया है। अभी आप टोटल कॉस्ट को डिवाइड करिए टोटल नंबर ऑफ कन्वर्जन से, तो आपको कॉस्ट पर कन्वर्जन मिलेगा। ये एक्सरसाइज करने से आपको पता चलेगा कि आपका टोटल मंथली बजट कितना है सर्च के लिए और इस बजट से आपको कितने कन्वर्जन मिलेंगे और उसकी कॉस्ट पर कन्वर्जन क्या होगी। फॉर एग्जाम्पल, ये एक्सेल में अगर आप देखें तो टोटल बजट रिक्वायर्ड है five lakh fifteen thousand seventeen rupees एक महीने के लिए और इससे आपको four thousand seven hundred and eighty six conversion मिलेंगे और कॉस्ट पर कन्वर्जन है हंड्रेड एंड एट रुपीज़। अभी ऐसी सिमिलर एक्सरसाइज आप दूसरे प्लेटफॉर्म के लिए कर सकते हैं, जैसे डिस्प्ले एड्स, फ़ेसबुक एड्स के लिए। आप टारगेटिंग को चूज़ करिए फ़ेसबुक में, और जब आप टारगेटिंग को चूज़ करते हैं तो वो आपको पोटेंशियल इम्प्रेशन बताता है और उसके बाद आप अज्यूम करिए प्रैक्टिकल इम्प्रेशन शेयर और फिर सीटीआर और कन्वर्जन रेट जो आपको फ़ेसबुक से मिलती आई है उसको डालिए। उससे आपको पूरी number of clicks, number of conversion और कॉस्ट पर कन्वर्जन मिलेगा।
फ़ेसबुक का प्लान सिर्फ एक रो में बन जाएगा। सर्च में तो बहुत सारी रोज़ लग गई क्योंकि उसमें बहुत सारे कीवर्ड होते हैं, लेकिन फ़ेसबुक का प्लान, डिस्प्ले का प्लान वो सिर्फ एक लाइन में बनेगा। इसी तरह आप गूगल एड्स में जाके डिस्प्ले कैंपेन में अपनी टारगेटिंग को डालिए और वहाँ से आपको पता पड़ेगा कि पोटेंशियल नंबर ऑफ इम्प्रेशंस कितने हैं और फिर इम्प्रेशन शेयर आप लीजिए, सीटीआर को अज्यूम करिए, कन्वर्जन रेट को अज्यूम करिए और इस तरह से आपका पूरा डिस्प्ले एडवर्टाइजिंग का भी बजट कैलकुलेट हो जाएगा और आपको पता पड़ेगा उससे कितने कन्वर्जन मिल रहे हैं और कॉस्ट क्या है। सारे चैनल का अलग-अलग करने के बाद आप सबको टोटल कर दीजिए। सबको टोटल करने पर आपको पूरी डिजिटल मार्केटिंग के बजट का पता चलेगा और आपको ये भी मालूम चलेगा कि उससे आपको टोटल कितने कन्वर्जन मिलेंगे और कॉस्ट पर कन्वर्जन क्या आएगी। फिर आप ये देख सकते हैं कि जितने भी कन्वर्जन आ रहे हैं वो आपका जो टोटल बिजनेस ऑब्जेक्टिव है उसका क्या परसेंटेज है। अगर टोटल कन्वर्जन आपके बिजनेस ऑब्जेक्टिव का 50% है तो आपको 50% से ज़्यादा बजट डिजिटल मार्केटिंग पे एलोकेट नहीं करना चाहिए। बाकी का 50% आप ट्रेडिशनल मार्केटिंग पे डालिए, भले ही आप होर्डिंग्स करिए या रेडियो या टीवी या इवेंट्स करिए। तो ये थी bottoms up approach budget allocation की। इससे आपको ये रहेगा कि आपका जो प्लानिंग है वो एकदम रियलिटी के नज़दीक है। तो आप कंबाइन करिए टॉप डाउन अप्रोच जो कि स्ट्रेटेजिक प्लानिंग फ्रेमवर्क था जो हमने शुरू में डिस्कस किया था, और बॉटम्स अप अप्रोच को। मैं आशा करती हूँ कि इससे डिजिटल मार्केटिंग प्लानिंग और बजट एलोकेशन आपको क्लियर हुआ होगा। आप ये फ्रेमवर्क इस स्लाइड पे भी देख सकते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और भी ऑसम टिप्स डिजिटल मार्केटिंग पर जानने के लिए, और मेरी वेबसाइट को भी चेक करिए Prof Seema dot com. Thank you for watching.